नमस्कार, आप सुन रहे हैं Kahani Gold. आइए सुनते हैं मृदुला सिन्हा जी की लिखी कहानी, सहस्त्र पूतों वाली। जच्चा वार्ड में पार्वती का वह पहला दिन था। नर्सिंग का प्रशिक्षण लेते समय भी उसने अपने साथियों से बार बार कहा था, मैं प्रसूति वार्ड में नौकरी कभी पसंद नहीं करूंगी। मारिया ने पूछा था, क्यों? मैं अपने माता पिता की पहली संतान हूं। मैं और मेरे बाद मेरे छह भाई। बहन घर में ही पैदा हुई। मेरी बहन के जन्म के समय मैं माँ के पास चिपकी रही थी। उसे रोती चिल्लाती चीखती सुनती मैं भी उसके साथ चिल्लाती थी, बिना कारण जाने। तीसरे नंबर पर भाई हुआ था। फिर तो थोड़ी बड़ी हो गई। दादी मुझे माँ के प्रसव के समय उस कोठरी में नहीं जाने देती थी, परंतु माँ की कराह सुनने से दरवाजे पर भी कोई वंचित नहीं रहता था। इसलिए मैं अस्पताल के किसी भी वार्ड में काम कर सकती हूँ, जच्चा वार्ड में नहीं। पार्वती ने दृढ़तापूर्वक अपनी बात रखी थी। पार्वती को क्या पता था कि नियति उसे वहीं ले जाएगी जहां आना उसे बिल्कुल पसंद नहीं था। दरअसल सवाल पसंद नापसंद का नहीं, पेट का था। उससे छोटी बहन ने हाई स्कूल की पढ़ाई करते हुए अपनी पसंद के लड़के से विवाह कर लिया था। पांच भाई बहनों का वर्तमान उसकी कमाई पर ही निर्भर था। उनका भविष्य भी संवारना था। पहले दिन अस्पताल में जाना उसे रोमांच नहीं, रुलाई दे रहा था। सहमे सहमे कदम थे उसके। डॉक्टर ने उससे नाम पूछा था। साए साए कर रहा था कमरा। तभी दर्द से कराहती एक महिला को लेकर दो चार लोग अंदर आ गए थे। लेडी डॉक्टर उनके साथ आई। तीनों स्त्रियों और एक पुरुष को बाहर जाने के लिए कहकर जांच के लिए उस प्रसूति स्त्री को मेज पर लिटाने की कोशिश कर रही थी। दर्द की कराह में विद्रोह का स्वर मिलाती वह प्रसूति महिला मेज पर लेटने से इनकार करती रही। लेडी डॉक्टर ने पार्वती की ओर देखा। पार्वती के पांव उस मेज की ओर बढ़े। उसने जबरदस्ती प्रसूति महिला को मेज पर लिटाया, समझाया बुझाया। उस बड़े अस्पताल एम्स के जच्चा वार्ड में जन्म लेने वाला वह बच्चा भी माता पिता की पहली संतान और वार्ड का पहला ही बच्चा होने वाला था। प्रसूति महिला की अंतिम चिंघाड़ के समय पार्वती कमरे से बाहर चली गई। डॉक्टर के पुकारने पर भी अंदर नहीं आई, पर शिशु के केहा केहा स्वर सुन उसे महसूस हुआ मानो वह उसे ही पुकार रहा हो। पार्वती भागकर अंदर गई। डॉक्टर ने कहा, बच्चे की नाल काटो और उसे नहलाओ धुलाओ, भागने से नहीं सीखोगी। फिर तो रमती गई पार्वती। वही मन लगता था उसका, जाती भी कहाँ। वह अक्सर नई नर्सों को अपना पहला अनुभव सुनाती सिखाती थी।
डरते सहमते मैंने सब किया। हाथों में नन्हे शिशु के स्पर्श ने संपूर्ण शरीर में मानो झुंझुनी भर दी। अजीब सी अनुभूति हुई और मैंने शिशु को नहला धुलाकर हरे कपड़ों में लपेटकर माँ की गोद में सुला दिया। माँ के मुख पर आच्छादित गहरे गुलाबी रंग की छाया मेरे मुख पर भी पड़ गई थी। डॉक्टर ने भी देखा मेरा डर समाप्त हो गया था। फिर तो मैं जच्चाओं की प्रसव पीड़ा के समय बाहर नहीं जाती थी। माँ के गर्भ से शिशु के बाहर आने पर सबसे पहले मैं ही उसका मुंह देखती। उस अस्पताल में बच्चा पैदा करवाने वाली महिलाओं की संख्या बढ़ती देख हॉस्पिटल के उस वार्ड का घेरा और स्टाफ की संख्या बढ़ती गई। कई बार तो चारों बेड पर चार जच्चाएं एक साथ शिशु के जन्म देने को आतुर हो जाती थीं। ईश्वर की अनुकंपा से एक ही समय में दो तीन बच्चे जन्मते थे। कई नर्सों को जच्चाओं के साथ खड़ा होना पड़ता, परंतु पार्वती के बिना कहे भी सभी नर्सें शिशु को नहला धुलाकर माँ की गोद में डालने से पूर्व उसी की गोद में डाल देती। एक और शिशु का जन्म करवाने की अनुभूति से पार्वती का हृदय लबालब भर जाता। उसका आहत बाहर भी छलकता। यह सिलसिला वर्षों जारी रहा। एक ही कमरे और बेड पर समाज के भिन्न भिन्न वर्गों और जातियों की माताएं शिशुओं को जन्म देती। पार्वती की गोद में आकर सब एक हो जाते। वह स्पर्श में कोई भेदभाव नहीं करती, आहाद में भी नहीं। दरअसल वे शिशु पार्वती की गोद तक ईश्वर की संतान ही होते थे। पृथ्वी पर आकर भी उतने पल के लिए वे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई या धनी गरीब नहीं होते थे। माओ की गोद में पड़ते ही उन रिश्तों में बंध जाते। पार्वती ने शिशुओं की कभी गिनती नहीं की थी। शिशु का जन्म ईश्वर की कृपा है, उसकी गिनती नहीं होती। वैसे ही जैसे रोटी पकाते वक्त उसकी गिनती नहीं करनी चाहिए। यह सीख उसकी दादी ने दी थी जब वह छठी बहन के जन्म पर अपनी नन्ही उंगलियों पर भाई बहनों की संख्या गिन रही थी। जच्चाओं की दूसरी संतान लड़का हो या लड़की, उसके जन्म के पूर्व और बाद में भी पार्वती उन्हें समझाना नहीं भूलती थी। दो ही बहुत है, ऑपरेशन करवा लो, अधिक बच्चे लेकर क्या करोगी? बच्चे परमानंद की प्राप्ति का अनुभव करवाते हैं, भगवान अपना काम माँ को दे देते हैं। भगवान बनने के लिए भी दो बच्चे बहुत हैं। उनमें से कई माताएं अपने बच्चों को लेकर यदा कदा पार्वती के पास आती। पार्वती उन्हें देखकर और छूकर आह्लादित हो जाती। पार्वती की मानकर कई जच्चाओं ने बच्चा बंद कराने का ऑपरेशन करवाया। पार्वती उन्हें हिदायत देती, बच्चे के स्वास्थ्य की चिंता करना, समय पर सभी टीका लगवाना नहीं भूलना। अपने पांच भाई बहनों को पढ़ा लिखा कर कहीं ना कहीं नौकरी लगवाने, विवाह करने तक पार्वती को अपने भविष्य की कोई चिंता नहीं हुई थी। माँ की मृत्यु और उन सबसे निश्चिंत होने पर उसका ध्यान अपनी ओर गया। उसकी अपनी उम्र ने भी आधी सदी पार कर ली थी।
इस बीच कई ऐसी जच्चाएं आती जिनके पति या वे स्वयं पार्वती के हाथ की ही जन्मी होती थी। पार्वती उन्हें देख धन्य धन्य हो जाती। फिर तो भूत में खोकर भूल ही जाती अपना आज और कल। उस वार्ड में हर नवजात शिशु का मुख पार्वती को दिखाने का सिलसिला जारी रहा। पार्वती शिशु का पूरा शरीर उलट पुलट और छू छू कर देखती। ईश्वर से कोई चूक तो नहीं हो गई, शिशु का कोई अंग कमजोर तो नहीं रह गया, ईश्वर ने कोई कमी छोड़ दी हो, पार्वती नहीं चूकती। नवजात को लेकर संबंधित चिकित्सक के पास भागती, इलाज करवाती। अपने स्वस्थ बच्चे को लेकर पार्वती के पास आती माएँ कहती, आपने समय से इलाज करवा दिया तभी तो आज मेरा बच्चा स्वस्थ है। उसके हाथ का पहला शिशु समीर था। नाम भी पार्वती द्वारा ही रखा गया था, इसलिए उसे स्मरण था। समीर की उम्र पैंतीस वर्ष की हो गई। पार्वती को उसकी उम्र की गणना करने की जरूरत नहीं पड़ी थी। उसकी सरकारी नौकरी से अवकाश प्राप्ति का समय जो आ गया, यह जोड़ घटाव भी दूसरी नर्सों ने कर दिया था। पार्वती को अब अपनी चिंता सताने लगी। कहाँ जाऊंगी मैं, सरकारी क्वार्टर खाली करना पड़ेगा। उसने तो पैंतीस वर्षों में दिल्ली देखी भी नहीं। क्वार्टर से वार्ड और वार्ड से क्वार्टर, बस यही थी उसकी दिल्ली। अधिक की जरूरत भी नहीं महसूस हुई। जीवन का आगम निगम ही जहाँ जीवंत हो, वहाँ और दूसरी चीजों के साथ की जरूरत ही कहाँ होती है। सुख दुख, आस निराश, घोर कष्ट के उपरांत आनंद, सबके बीच रहती थी पार्वती। उसकी निष्ठा और मेहनत को देखकर प्रशासन ने उसकी सेवा का पाँच वर्ष का कार्यकाल बढ़ा दिया, क्वार्टर भी रहने दिया। पाँच वर्षों के बाद भी वह अस्पताल आती रही, किसी ने नहीं रोका। वह जच्चा वार्ड में ही रहती, बस वेतन नहीं मिलता था, बाकी सब तो यथावत चलता रहा। जीवन की उस स्थिति के भी बीस वर्ष निकल गए। थक गई थी पार्वती। उसने मन ही मन सोचा था, अब नहीं जाऊंगी, अपने हाथों में शिशु को दो पल थाम ही नहीं सकती तो यहाँ आना क्यों। उसका संकल्प पूरा भी नहीं हुआ कि एक जच्चा दर्द से कराह उठी थी। पार्वती ने हिम्मत की, कराहती जच्चा की सीट तक गई, उसके सिर पर हाथ रखा। पुनः उसके शिशु के जन्मने का समय जानने के लिए जांच करने लगी। जच्चा की जांघ पर उसे बड़ा काला धब्बा दिख गया। वह चौंकी, पूछा, तुम निर्मला की बिटिया हो? तुम्हारे पिताजी पुलिस इंस्पेक्टर हैं? हाँ, पर आप कैसे जानती हैं? जच्चा दर्द खींचती हुई बोली। अपनी स्वर्गीय माँ का नाम सुनकर ही उसे दर्द से थोड़ी राहत मिली थी। तुम मेरे ही हाथों पैदा हुई थी, तुम्हारी जांघ का बड़ा लहसुन देखकर मैं तुम्हें पहचान गई। तुम्हारी माँ आई है क्या?
पार्वती अपनी कमर सीधी करती जबरन खड़ी रही। नहीं, मेरी माँ नहीं रही। पिछले साल एक दुर्घटना में माँ और पिताजी दोनों चल बसे। जच्चा के दर्द में पुनः एक उफान आया। रोने लगी। वह माँ बनने जा रही थी। अपनी माँ की स्मृति ने उसकी पीड़ा में एक ज्वार ला दिया था। पार्वती उसके सिर पर हाथ फेरती रही। तभी एक महिला अंदर घुस आई थी। जच्चा के पास आकर पूछा, अब और कितनी देर है? पास ही खड़ी नर्स ने इशारे से बताया, यही बताएंगी। उस महिला ने पार्वती की ओर देखा, आप आप अब भी आती हैं? कमाल की हिम्मत है। यदि मैं भूल नहीं रही हूं तो तुम आरती हो। यह कौन है तुम्हारी? पार्वती ने बेड पर दर्द ले रही जच्चा की ओर इशारा कर पूछा। यह मेरी बहू है नर्स। पचास वर्ष पूर्व आपके हाथों मेरा जन्म हुआ था। छब्बीस वर्ष पूर्व मेरा बेटा अनुराग और अब मेरी पोती भी आप ही के हाथ में आ रही है। आरती पार्वती को देखकर आह्लादित हो रही थी। उसने स्मरण दिलाया, मेरी नानी कहती थी मैं सतमास शिशु पैदा हुई थी। मेरे जन्म के समय मेरी माँ नहीं बच पाई थी, आपने ही मुझे बचा लिया था। बीस दिनों तक मैं यहीं थी। अस्पताल से मेरी नानी आपसे मांग कर ले गई थी। पाला पोसा मेरा ब्याह किया और समीर भी तो आप ही के हाथ का था। याद है ना आपको? पार्वती को सब स्मरण हो आया। उसने कहा, अस्पताल में पैदा होने वाली तुम तो मेरे हाथ की दूसरी बच्ची हो। पहला बच्चा था समीर। दो वर्ष बाद पैदा हुआ था तुम्हारी बहू का पिता कमलकांत। वह पुलिस इंस्पेक्टर बना। यह बच्ची भी मेरे ही हाथ की है। कैसा संयोग है। आरती के सामने उसकी नानी का चेहरा आ गया था। अपनी पांच बेटियों, तीन बेटों और देवरानियों नंदों के बच्चों के जन्म के समय की पहचान थी उन्हें। जन्मजात शिशुओं की नाक नक्श की भी। देखो, बच्चा पैदा होने में अभी तीन चार घंटे तो लग ही जाएंगे। बड़ी धीरज वाली है बिटिया। पार्वती ने दर्द से छटपटाती युवती के सिर और कमर पर फिर हाथ फेरा। चार घंटे में जीवन के कई अध्याय का वाचन हो गया। पार्वती के सामने उसके हाथ का जन्मा पहला लड़का और दूसरी लड़की की तीन पीढ़ियों के चेहरे उतर आए थे। अंतिम पीड़ा में कराहती जच्चा ने एक बच्ची को जन्म दे दिया था। नर्स ने नहला धुलाकर पार्वती की गोद में ही डाला। उसी ने पहली बार मुख देखा। उसने सोच लिया था, अब बस, कल से नहीं आऊंगी, बहुत हो गया। मेरे हाथ का पहला बच्चा समीर, उसका बेटा अनुराग और अब उसकी बिटिया, बहुत हो गया। इधर आरती, अनुराग और बहू तीनों बेटी होने की खुशी में डूब गए थे। आरती को अपने स्वर्गीय पति समीर की भी बहुत याद आ रही थी। उसने फ्लैट में लौटकर अनुराग को पार्वती के बारे में विस्तार से बताया। उसका अपना कोई घर नहीं है, अस्पताल ही घर था, पर अब तो बहुत थक गई। तुम्हें कल उनसे मिलवाऊंगी, तुम्हें देखकर बहुत खुश होएंगी। सुबह दोनों अस्पताल पहुंच गए थे। जच्चा और शिशु को घर ले जाना था। उन्होंने ड्यूटी पर बैठी नर्स से पूछा, पार्वती जी कहाँ हैं? आज दिख नहीं रही हैं।
हमें भी आश्चर्य हो रहा है, कल तक तो वे आती ही रहीं। नर्स को किसी जच्चा की कराह ने पुकार लिया था। आरती ने दूसरी नर्स से पूछा। उसने पार्वती के घर का पता बता दिया। अनुराग उनसे मिलने के लिए उतावला था। आरती ने कहा, आज तो अपनी नीरजा और बच्ची को घर ले चलती हूँ, कल आकर उनसे मिलेंगे। एक बार उन्हें भी अपने घर ले चलना। हाँ, सहर्ष बोला था अनुराग। नीरजा भी पार्वती को ढूंढ रही थी। बोली, माँ, मैं उनका स्पर्श नहीं भुला पा रही। उन्होंने सिर पर हाथ क्या रखा, थोड़ी देर के लिए मेरा दर्द हर लिया था। दूसरे दिन नीरजा ने अनुराग को स्मरण दिलाया था, दफ्तर से लौटते हुए आप पार्वती जी को अवश्य लेते आइए। सायंकाल अनुराग पहुंच गया उस पते पर। दरवाजा खटखटाता रहा। निशब्द था भीतर का परिवेश। बाहर से ताला भी नहीं। कई लोग जुट गए थे। दरवाजा टूटा। लोग देखकर स्तब्ध रह गए। डॉक्टर को बुलाने की जरूरत नहीं पड़ी। कुर्सी पर बैठे मानुष शरीर में जान नहीं थी। लोग आगे की सोचने लगे। किसी ने अस्पताल में खबर पहुंचा दी। कई नर्स आ गईं। एक नर्स ने कहा, इनके घर वालों को बुलाना होगा। दूसरी ने कहा, इनका अपना कौन है, भाई बहनों का परिवार है, पर किसी का आता पता नहीं मालूम। तीसरी का सुझाव था, क्या जरूरत है किसी को ढूंढने की, जब इनके रहते किसी ने खोज खबर नहीं ली तो मरने पर कौन आएगा। जमाना भी कृतघ्न हो गया, अपनी संतान भी कहाँ पूछती है। अनुराग को बात समझ में आ गई थी। उसने कहा, आप लोग इन्हें यहाँ लेटे रहने दें, इनके स्वजनों को तो ढूंढना ही होगा, मैं कोशिश करता हूँ। लोग उसकी सलाह मान गए थे। बर्फ की सिल्ली के बीच पार्वती को लिटा दिया गया। जिंदगी भर अपने बदन की गर्माहट सैकड़ों शिशुओं के शरीर में डालते डालते मानो उसका स्वयं का शरीर अब ठंडा हो गया था। फिर भी ठंडक की जरूरत थी। सूचना क्रांति के युग में क्या से क्या हो जाता है। अनुराग का मस्तिष्क भी उसी दुनिया में रहने का अभ्यासी हो गया। अनुराग ने एक अद्भुत विज्ञापन बनाया। 1955 से लेकर 2005 के बीच जिनका जन्म एम्स के जच्चा वार्ड में हुआ, कृपया बयासी सरोजनी नगर में उपस्थित होने की कोशिश करें। आप सबकी माँ पार्वती, एम्स की नर्स, जिसने माँ की कोख से बाहर निकालने पर पहली बार आपको अपना स्पर्श दिया, अब नहीं रही। उनकी शव यात्रा 2 जनवरी को 11 बजे सरोजनी नगर से निकलकर लोधी रोड शमशान घाट पहुंचेगी। ईमेल, वेबसाइट और अपने ब्लॉग पर ही नहीं, एक पोस्टर के द्वारा भी शहर में सूचना दे दी थी अनुराग ने। समाचार पत्रों में छपा विज्ञापन, सैकड़ों लोगों ने ईमेल से, उतने ही ने वेबसाइट और दूरभाष पर अपने आने की सूचना दी। पोस्ट पढ़कर भी लोग आ गए। सैकड़ों लोग तो यह जानकर भी शव यात्रा में सम्मिलित हो गए कि बिन ब्याही स्त्री के भी हजारों बच्चे हैं। अपने रंग रूप ढंग की वह पहली शोक यात्रा तो थी ही, अनूठी यात्रा। पार्वती स्वयं जो अनूठी थी। मुखाग्नि अनुराग ने ही दी।
लकड़ी देने वालों का तांता लग गया। पंचभूतों से बना शरीर पंचभूतों में विलीन हुआ, पर पार्वती के कर्म और भाव को सम्मान दिलाकर, अनुराग के विशिष्ट और अनोखी कृतज्ञता को सामाजिक स्वीकृति दिलाकर समाज में दम तोड़ती संवेदना को पुनः जीवंतता प्रदान कर गई थी पार्वती। सहस्त्र पूतों वाली जो थी, शमशान घाट पर बेटे को आगोश में भरती आरती ने कहा, ठीक किया बेटा, मैं तो जन्म देने वाली माँ हूँ, प्रथम स्पर्श देने वाली तो वही थी। मैं एक बेटे और एक बेटी की माँ बनकर ही रह गई। उसने ही मेरा ऑपरेशन करवा दिया था। स्वयं तो सहस्त्रों की प्रथम स्पर्श की माँ बनी, तभी तो मुझसे बहुत बड़ा ओहदा मिला उसे। उसका रोम रोम तुम्हें आशीष देगा और इन लकड़ी डालने वालों को भी। माँ बेटे एक दूसरे में बंधे बिफर पड़े थे, उनके पीछे वह कृतज्ञ जनसमूह भी। अभी आप सुन रहे थे मृदुला सिन्हा जी की लिखी कहानी सहस्त्र पूतों वाली। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको कहानियाँ पसंद आ रही होंगी। अगर आपके कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलती हूँ किसी और नई कहानी के साथ, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।